आज की इस वीडियो में मैं आपको photoshop के अंदर Animation क्रिएट करना सिखाने वाला हूँ। तो photoshop के अंदर हम इस तरीके से Animation कैसे क्रिएट कर सकते हैं ये आज हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले photoshop को ओपन करते हैं और यहाँ से अभी मैंने ये जो इफ़ेक्ट क्रिएट किया ये हमने image ready में बनाया था, तो इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ और photoshop के अंदर हम आ चुके हैं और इस फाइल को यहाँ से हम क्लोज़ कर देते हैं। तो सबसे पहले हमें अगर ये Animation क्रिएट करना है तो इसके लिए लेयर पैनल को यहाँ से हमें ओपन करके रखना है और इसके बाद से हम इसके अंदर एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट को ओपन करेंगे। तो इसके लिए मैं प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल प्लस एन, या फिर आप फाइल मेन्यू में जाके यहाँ से न्यू फाइल ले सकते हैं। तो मैं इसमें साइज़ ये वाला यूज़ कर रहा हूँ 800 बाय 600 वाला, और इस यहाँ से इसको ओके कर देंगे तो ये हमारा पेज इंसर्ट हो जाएगा। इसके बाद से हमें प्रेस करना है कंट्रोल प्लस ज़ीरो, तो ये अपने एक्चुअल साइज़ में आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके अंदर एक शेप को ड्रॉ करना है। तो यहाँ से जाएंगे हम अपने शेप टूल के अंदर, यहाँ पे हमें सिंपली इस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे इसके अंदर रेक्टेंगल टूल, इस पे हमें सिंपली क्लिक कर देना है। और इसके बाद से हमें बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे आके इसके अंदर अपनी शेप को ड्रॉ करना है और शेप जो हम ड्रॉ करेंगे वो हम शिफ्ट के साथ में ड्रॉ करेंगे। तो मैंने शिफ्ट को होल्ड कर दिया और क्लिक करके इसको ड्रैग करेंगे तो ये शेप आपकी इंसर्ट हो जाएगी। और आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप जो शेप इंसर्ट कर रहे हैं वो एक नई लेयर पे आनी चाहिए। तो इसके लिए आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, पहले शेप टूल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसमें से फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे क्योंकि ये शेप को इंसर्ट करने के लिए ऑप्शन होता है। इसके बाद से मैंने क्या किया, शिफ्ट को होल्ड करके यहाँ पे शेप को मैंने ड्रॉ कर दिया। अब हम क्या करेंगे, शेप को हमें रोटेट करना है और शेप में हमें थोड़ा बहुत चेंज भी करना है। तो इसके लिए हम करेंगे control plus T, control T से ये ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। इसका साइज अब, अब यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं, कॉर्नर से जो डॉट आ रहे हैं, और यहाँ कॉर्नर पे हम लेके जाएंगे, अगर इस कॉर्नर पे अगर हम जाएंगे तो यहाँ से इसको हम रिसाइज कर सकते हैं और यहाँ से इसको हम रोटेट कर सकते हैं कॉर्नर से क्लिक करके। तो अभी हमें क्या करना है, इस शेप को चेंज करना है। और अगर यहाँ से मुझे क्या करना है, सिर्फ मैं चाहता हूँ कि ये सिर्फ इस पॉइंट से साइज़ छोटा करना है, तो यहाँ से हम कंट्रोल को होल्ड करके अब इसके बाद हम देखो इसका पॉइंटर चेंज हो जाएगा। तो कंट्रोल को होल्ड करने के बाद आप यहाँ से एक कॉर्नर का साइज़ भी आप यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। तो मैंने कंट्रोल को होल्ड किया और माउस का क्लिक करके यहाँ से मैंने इसका साइज़ छोटा कर दिया। तो आपको कुछ इस तरीके से शेप बना लेनी है और इसके बाद से जब ये शेप बन जाएगी तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको बना सकते हैं। मैं इसका साइज़ हल्का सा और साइड से कम कर देता हूँ और इसके बाद से हम इसका साइज़ भी यहाँ से कम कर लेंगे शिफ्ट के साथ में। तो ये कुछ इस तरह से आपकी शेप बन जाएगी। इसके बाद हमें सिंपली एंटर कर देना है। तो सबसे पहले तो आपको कुछ इस तरीके से शेप बनानी है और इस शेप से हम इस फ्लावर बनाएंगे इसके अंदर। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे, इसको डुप्लीकेट करने के बाद हम एक शॉर्टकट की को प्रेस करेंगे जिससे कि ये डुप्लीकेट हो जाएगा और ये साइड में रोटेट हो जाएगा। तो सबसे पहले शेप आपको क्रिएट कर लेनी है इस तरीके से और इसको हम यहाँ सेंटर में ऊपर के साइड में यहाँ पे रख लेंगे।
और यहाँ पे भी लेयर पैनल में अगर हम देखें तो लेयर पैनल के अंदर अभी सिर्फ दो लेयर है, एक हमारी बैकग्राउंड लेयर है, ये वाली नीचे वाली लेयर बैकग्राउंड लेयर होती है, और ऊपर जो हमने शेप ड्रॉ की थी ये हमारी है शेप लेयर। तो अभी इसमें सिर्फ दो लेयर है और इसके बाद से मैं जैसे ही कंट्रोल प्लस जे प्रेस करूँगा तो ये हमारी लेयर जो है डुप्लीकेट हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे कर दिया control plus J. Control J करने से ये लेयर हमारी डुप्लीकेट हो चुकी है। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे पहले दो लेयर थी तो हमने इस लेयर को डुप्लीकेट कर दिया। तो मैं अभी कंट्रोल ऑल्ट जेड कर देता हूँ। तो जैसे ही आप कंट्रोल प्लस जे करेंगे तो ये लेयर इसी के ऊपर ड्रॉ हो जाएगी, डुप्लीकेट हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसको हम करेंगे कंट्रोल प्लस टी से ट्रांसफॉर्म और इसको हम बिल्कुल साइड में शिफ्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ शिफ्ट के साथ में राइट किया, क्योंकि हमें जो डुप्लीकेट लेयर इसमें ऊपर आई है तो हमें क्या करना है, उसको साइड में शिफ्ट करना है। तो हम शिफ्ट के साथ में राइट की एरो को प्रेस करेंगे तो ये साइड में शिफ्ट हो जाएगा इस तरीके से। और इसके बाद से अगर आप यहाँ पे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक एंगल का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप एंगल को रोटेट कर सकते हैं। ये जो हमारा ऑप्शन होता है कंट्रोल टी करने के बाद आपको यहाँ पे एक एच का ऑप्शन मिलेगा, एक वी का, तो आपको ये एंगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ से हमें इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे टाइप करना है, मैं इसको डिलीट करके टेन, तो मैं यहाँ पे टेन टाइप कर देता हूँ। तो ये इस तरीके से रोटेट हो जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना यहाँ पे नंबर इंक्रीज़ करेंगे तो वो इस तरीके से इसको रोटेट कर देगा। तो यहाँ पर आपको टेन टाइप कर देना है, या आप तो डिलीट करके कर सकते हैं, या फिर आप इसको स्क्रॉल बार को, माउस के स्क्रॉल बार को स्क्रॉल करेंगे उससे भी यहाँ पे अमाउंट इंक्रीज डिक्रीज यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके बाद हम सिंपली यहाँ से एंटर कर देंगे। अब जो हमने लास्ट कमांड इसके अंदर अप्लाई किया था, लास्ट कमांड हमारा क्या था इसके अंदर कि हमने इस शेप को डुप्लीकेट किया और इसके बाद से हमने इसको कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म किया। ट्रांसफॉर्म करने के बाद हमने इसका एंगल भी चेंज कर दिया है। तो अब मैं चाहता हूँ जो मैंने लास्ट कमांड इसमें अप्लाई किया था वो मुझे इसके अंदर रिपीट करना है। तो इसके लिए हम शॉर्टकट प्रेस करेंगे कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट और टी। तो ये की कॉम्बिनेशन है, आपको याद करना है कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट टी, ये आपको प्रेस करना है और छोड़ना है। तो हमने लास्ट कमांड जो अप्लाई किया था वो यहाँ पे डुप्लीकेट हो जाएगा, तो ये रोटेट हो जाएगा और इसको डुप्लीकेट। तो यहाँ पे अभी तीन लेयर है, मैं दोबारा कंट्रोल अल्ट शिफ्ट टी करूँगा तो लेयर डुप्लीकेट हो जाएगी। तो कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट टी को आपको प्रेस करना है और छोड़ना है इस तरीके से। तो ये आपके कुछ इस तरह से शेप डुप्लीकेट हो जाएगी और ये आपको प्रेस करते रहना है इस तरीके से, और इसके बाद से यहाँ पर आके इसको छोड़ देना है। इसके बाद से अभी लेयर पैनल में देखेंगे तो काफ़ी सारे लेयर से हर एक शेप की एक अलग से लेयर बन चुकी है और यहाँ पे ये नीचे की साइड में जा रहा है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम उसको मर्ज करके ऊपर लेके आएंगे। तो ये हम कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे नीचे आएंगे, इसको स्क्रॉल कर लेते हैं लेयर पैनल के अंदर, और यहाँ पर जो सबसे नीचे वाली लेयर है इसको छोड़ के, क्योंकि बैकग्राउंड लेयर है, इसके अलावा जितनी हमारी लेयर्स है इन सबको हम यहाँ से क्लिक करके एक एक करके लिंक कर देंगे इस तरीके से। तो इनको हमें सबसे पहले इस तरीके से लिंक कर देना है। लिंक कर लेने के बाद अब ये सारी की सारी लेयर्स हमारी लिंक हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इन सबको मर्ज करना है। तो मर्ज करने के लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस ई। तो कंट्रोल ई प्रेस कर देंगे तो ये सारी के सारी लेयर्स हमारी मर्ज हो चुकी है और इसको अपने अकॉर्डिंग हम शिफ्ट भी कर सकते हैं। तो इसका साइज़ पेज के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा बड़ा लग रहा है हमें, तो इसका साइज़ हमें छोटा करना है। तो हम इसके लिए करेंगे कंट्रोल प्लस टी ट्रांसफॉर्म। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल और टी कर दिया और इसके बाद से आपको कीबोर्ड में ऑल्ट और शिफ्ट को होल्ड करना है और यहाँ से सेंटर पॉइंट से इसका साइज़ हम छोटा कर सकते हैं और अपने पेज के अकॉर्डिंग इसका साइज़ हम रख लेंगे इस तरीके से। तो इसका साइज़ पेज के अकॉर्डिंग इतना काफ़ी लग रहा है मुझे। और इसके बाद से हम सिंपली इसको एंटर कर देंगे तो आपको फाइनली कुछ इस तरीके से शेप मिल जाएगी बन के। अब हम क्या करेंगे, इस शेप को डुप्लीकेट करेंगे और सेंटर में ट्रांसफॉर्म करेंगे। और इससे पहले आप इसके अंदर शेडो इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। तो इसमें अगर मुझे शेडो इफेक्ट लगाना है या फिर इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए हम जाएंगे लेयर स्टाइल ऑप्शन पे। इसके लिए आपको इस एरिया में जाके लेयर थंबनेल में यहाँ पे जाके डबल क्लिक कर देना है तो आपके पास लेयर स्टाइल के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ड्रॉप शेडो वाले टैब पे इसको क्लिक कर देना है और शेडो आप यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मैं इसका शेडो बस यहाँ पे फाइव पिक्सल्स रख रहा हूँ और यहाँ से इसको क्लिक कर देना है। और इसमें अगर आपको स्ट्रोक ऐड करना है या फिर आपको इसमें कलर चेंज करना है तो मैं इसका कलर चेंज अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इस वाली लेयर में कलर सिर्फ ये रहेगा और यहाँ पे सिंपली इसको ओके कर देना है। और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ड्रॉप डाउन में सारे ऑप्शन यहाँ से हाइड कर सकते हैं। तो ये हमारी शेप कुछ इस तरीके से बन जाएगी। और यहाँ से हम लेयर को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद से हम इसको डुप्लीकेट करेंगे। तो डुप्लीकेट करने के लिए शॉर्टकट की होती है control plus J. Control J से इसको डुप्लीकेट करना है। तो इसमें देखिए दो लेयर आ चुकी है, पहले सिर्फ एक लेयर थी, तो कंट्रोल जे करते आप इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं। और इसके बाद से हम करेंगे कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म और अभी इसका साइज़ हमें सेंटर पॉइंट पे जाके इसको छोटा करना है। तो कंट्रोल टी करने के बाद आपको कीबोर्ड में ऑल्ट शिफ्ट और माउस का लेफ्ट क्लिक आपको क्लिक करके सेंटर पॉइंट पे आप इसको इस तरीके से ड्रैग कर सकते हैं। तो इसका साइज़ हम छोटा कर देते हैं। इसके बाद हमें इसको एंटर कर देना है। अब जो नीचे वाली लेयर है हमारी छोटी लेयर है शेप, तो इसके ऊपर जाना है, डबल क्लिक करना है और यहाँ से हम इसका कलर जो है वो चेंज कर देंगे। तो कलर आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कोई सा भी पिक कर सकते हैं और यहाँ पे सिंपली इसको ओके कर देंगे। फिर जो हमारी ये वाली शेप है अंदर वाली, तो इसको अब हमें डुप्लीकेट करना है। तो कंट्रोल जे करेंगे, फिर करेंगे कंट्रोल टी और ऑल्ट शिफ्ट के साथ में इसका साइज यहाँ से हम सेंटर पॉइंट से छोटा कर देंगे और यहाँ से जाके डबल क्लिक करके और यहाँ से हम इसका कलर जो है वो चेंज कर देंगे कलर ओवरले वाले ऑप्शन पर जाके, और यहाँ से मैं इसका कलर जो है वो चेंज कर देता हूँ। फिर दोबारा से हमें करना है इसके अंदर कंट्रोल जे, फिर करना है कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म और ऑल्ट शिफ्ट के साथ में इस तरीके से आप जितनी चाहें उतनी लिए आप इसके अंदर क्रिएट कर सकते हैं। दोबारा मैं कंट्रोल जे करके कंट्रोल टी कर रहा हूँ तो आपको कुछ इस तरीके से इसमें शेप्स क्रिएट करनी है और एक एक का साइज़ यहाँ से हम छोटा कर देंगे। और इनका कलर चेंज करना है तो मैंने बता दिया अभी आपको, डबल क्लिक करके यहाँ से आप इसका कलर जो है वो चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ से सिंपली इसको ओके कर देंगे और यहाँ से भी इसको ओके कर देंगे। तो आपको अगर इसका भी कलर चेंज करना है इससे ऊपर के लेयर का, तो इसी तरीके से आप सारे कलर इसके अंदर से चेंज कर सकते हैं और यहाँ से इसको सिंपली ओके कर देंगे। अब इसके बाद से हमें क्या करना है, इसके अंदर लगाना है Animation. तो बैकग्राउंड लेयर में जाना है और यहाँ से हम क्लिक करेंगे ग्रेडियंट पे और इस आइकन पे क्लिक करके आप इसमें से कोई सा भी ग्रेडियंट जो है अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से क्लिक करके बैकग्राउंड लेयर इसमें सेलेक्ट होनी चाहिए। अब ये इसके पीछे क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ से हमने बैकग्राउंड लेयर सेलेक्ट किया। अगर यहाँ से हम किसी और लेयर पे करते तो कुछ इस तरीके से आपकी शेप बिगड़ जाती। तो आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर आपको बैकग्राउंड लेयर ही सेलेक्ट करनी है और इसके बाद से हमें इसको क्लिक करके इसमें ड्रैग कर देना है इस तरीके से। अब हम इसमें डालेंगे Animation. तो Animation हमें बनाने के लिए ओपन करना है image ready. तो यहाँ से हम इस वाले अपने टूल बार के अंदर आएंगे और इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। तो इस आइकन पे अगर हम होल्ड करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है जंप टू image ready. तो सिंपली हमें इस वाले आइकन पर जाके इस पर क्लिक करना है, या फिर आप कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट एम प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ से हम क्लिक करते ही अपने image ready में आ चुके हैं। अब इसके बाद से अगर यहाँ पे आपको Animation की विंडो नहीं मिल रही तो आपको जाना है विंडो टैब में और यहाँ पे आपको Animation की विंडो मिल जाएगी। इसको यहाँ से हम ओपन कर लेंगे इस तरीके से। तो ये Animation की विंडो मिल जाएगी। अब हम इसमें Animation लगाएंगे। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कंटिन्यू करते हैं इस टॉपिक को। तो अब हमें इसमें Animation लगाना है। तो Animation को बनाने के लिए सबसे पहले तो Animation का ये बॉक्स हमें ओपन कर देना होगा और इसके अंदर सबसे बड़ी जो हमारी शेप लेयर है वो यहाँ से इसको ऑफ करके चेक कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको ऑफ करेंगे और यहाँ से हम इसको इस पर क्लिक करके ये जो हमारा ऑप्शन होता है न्यू फ्रेम का, इस पर क्लिक करना है। तो पहले वाले फ्रेम में सारी पिक्चर्स हैं और इस वाले पे एक शेप इसमें कम हो चुकी है। अब दोबारा हमें इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे जाके इसको ऑफ कर देना है और यहाँ से नए लेयर को क्रिएट करना है। दोबारा इसको ऑफ करना है और यहाँ से न्यू फ्रेम को क्रिएट करना है इस तरीके से। लास्ट वाली फ्रेम को बस हमें इसके अंदर से छोड़ना होगा। अब हमने ये कर दिया। इसके बाद से हम एक एक को यहाँ से ऑन करेंगे और दोबारा से नए फ्रेम को यहाँ से हम क्रिएट करेंगे इस तरीके से। दोबारा इस पर क्लिक किया और यहाँ से नए फ्रेम को हम इसमें क्रिएट कर लेते हैं। तो इतना कर लेने के बाद हमारा काम सारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस Animation को प्ले कैसे करेंगे, तो यहाँ से हमने एक एक फ्रेम करके Animation को क्रिएट कर लिया है कुछ इस तरीके से। और आपको इसके अंदर ये प्ले का बटन मिल जाएगा, तो आपको सिंपली इस प्ले वाले बटन पर जाके इस पर क्लिक कर देना है। तो ये आप कुछ इस तरीके से Animation इसके अंदर क्रिएट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।